Hello everyone, welcome to my channel creative angles of life. और आज हम बनाने वाले हैं VEG SANDWICH, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। तो आइए देखते हैं हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। यहाँ पे मैंने लिया है ब्राउन ब्रेड, आप वाइट भी यूज़ कर सकते हैं, बटर, ग्रीन वेजिटेबल्स, मेरे पास क्यूकम्बर और टोमेटो अवेलेबल था तो मैंने वही लिया है। साथ ही यहाँ पे मैंने स्प्रेड लिया है, कोई भी सैंडविच स्प्रेड आप यूज़ कर सकते हैं, किसी भी ब्रांड का, किसी भी फ्लेवर का। और मैंने यहाँ पे लिया है सेजवान चटनी, ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो सॉल्ट, मेयोनीज़ और चिली आप यूज़ कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम फिलिंग रेडी कर लेते हैं। उसके लिए मैंने जो क्यूकम्बर और टोमेटो पहले से काट के रखा था वो मैं यहाँ पर ले रही हूँ। यहाँ पे आप बहुत तरह की ग्रीन वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है, कैप्सिकम, ओनियन, लेट्यूस, आपको जो भी पसंद है आप यहाँ पर ले सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सेजवान चटनी। ये काफ़ी स्पाइसी होता है फ्रेंड्स, इसलिए इसे आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से। मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक स्पून और साथ में मैं यहाँ पर ये स्प्रेड मैं फिलिंग में ही डाल दूँगी, मैं इसे ब्रेड पे स्प्रेड नहीं कर रही हूँ। इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब हम इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। यहाँ पे मैंने सॉल्ट नहीं डाला है क्योंकि सेजवान चटनी में ऑलरेडी सॉल्ट रहता है। अगर आपको चाहिए तो आप ऊपर से डाल सकते हैं। तो ये हमारा फिलिंग रेडी हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख लेंगे। ब्रेड के ऊपर हमारे पास जो बटर है उस बटर को मैं स्प्रेड कर दूंगी। ये बटर भी फ्लेवर्ड है, गार्लिक और चीज़ का। अगर आप चाहें तो आप इसको प्लेन भी ले सकते हो और किसी भी फ्लेवर का ले सकते हो। तो पहले हम इसे अच्छी तरह स्प्रेड कर देंगे। आपको जितना पसंद हो आप उसी हिसाब से डालें। अगर आपको बटर ना पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हमने काफ़ी स्प्रेड डाला हुआ है। बट अगर आप बटर डालेंगे तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अब हम दोनों पे अच्छे से बटर लगा लेंगे। मैं यहाँ पर आपको सैंडविच मेकर में बना करके दिखा रही हूँ। अगर आपको चाहिए तो आप उसे तवे पर भी बना सकते हैं, बस बटर डालकर उसे सेकना है। मैं कभी किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको करके दिखाऊंगी कि आप तवे पे सैंडविच कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड, अभी यहाँ पे जो भी मेरी फीलिंग्स बनी हुई है वो फीलिंग्स को मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी, काफ़ी अच्छे से, जितना आपको पसंद है। आप जितना इसमें डालेंगे फीलिंग्स, टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। अभी मैंने इवनली पूरे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है।
ऐसे ही मैंने दूसरा वाला भी रेडी कर लिया है। रेडी करके अब हम इसे सैंडविच मेकर में डालेंगे। दो मिनट के लिए हम इसे सिकने दे देंगे। दो मिनट के बाद हम देखेंगे। तो फ्रेंड, हमारा सैंडविच यहाँ पे रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है, काफ़ी क्रिस्पी बना हुआ है। आप इसे तवे पे भी आराम से बना सकते हैं। बस ये ग्रिल वाली फीलिंग आपकी नहीं आएगी, अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छा होगा। तो मैं यहाँ आपको कट करके दिखा रही हूँ। आप अगर चाहे तो आप इस शेप में कट कर सकते हैं और इसे टोमेटो केचप और किसी भी चटनी के साथ आप इसे ले सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ग्रीन चिल्ली सॉस भी ले सकते हैं। होपफुली आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Please like and subscribe my channel.